नमस्कार दोस्तों, एनवीएस टाइम्स में आपका स्वागत है। मैं Akhilesh Niranjan, PGT history, Jawahar नवोदय विद्यालय Leh-Ladakh से। जैसा कि आप जानते हैं, जवाहर नवोदय विद्यालय में CLASS-6 के लिए एडमिशन के लिए एक एंट्रेंस एग्ज़ाम होता है और उसके लिए आवेदन स्टार्ट हो गए। तो इस वीडियो में हम लोग जानेंगे आवेदन आप कैसे करें और इसके साथ जानेंगे इस बार रजिस्ट्रेशन में कौन से बदलाव हुए हैं। तो चलिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर और एक डिटेल से आपको हम बताएंगे कि आवेदन कैसे करना है, कहाँ से करना है और क्या-क्या ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपके पास होने चाहिए। तो पहले बात कर लेते हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय सिलेक्शन टेस्ट 2023, अगर हम डेट की बात करें तो सैटरडे 29 अप्रैल 2023 को ये एग्ज़ाम शेड्यूल्ड है। तो 29 अप्रैल को एग्ज़ाम होना है और अभी लास्ट डेट अप्लाई करने की 31 जनवरी 2023 है। तो इस बार टाइम भी काफ़ी कम मिला है क्योंकि FORM और सालों के कंपैरिजन में काफ़ी देर से आए हैं। कहाँ से अप्लाई करेंगे तो एनबीएस की जो वेबसाइट है navodaya dot G O V dot in, यहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले देख लेते हैं किस तरह से डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए पहले से तैयार। अपने डॉक्यूमेंट्स जेपीजी फॉर्मेट में रखने, 10 टू 100 के बी के बीच में उनकी साइज़ होनी चाहिए। एक सर्टिफिकेट है, ये आपका फॉर्मेट है स्टडी सर्टिफिकेट। इसमें स्टूडेंट्स की बेसिक डिटेल्स, एक फ़ोटोग्राफ होता है, इसमें स्टूडेंट का नाम, उसका जो स्कूल है उसका नाम आता है। इसके बाद mother's father's name, date of birth और एक जनरल सी इंफॉर्मेशन है, mobile number, address, email, Aadhaar number. साथ में जो पर्टिकुलर्स हैं एकेडमिक जो classes, class third, fourth and fifth, उसकी डिटेल यहाँ पर आपको फिल करनी है। School location rural oblique urban, तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि स्कूल जहाँ पर लोकेटेड है उस लोकेशन के अकॉर्डिंग ही कैंडिडेट को रूरल या अर्बन माना जाता है। आ, आपके रेजिडेंशियल एड्रेस से रूरल और अर्बन डिसाइड नहीं होता है, जबकि ये कैसे डिसाइड होता है आपके स्कूल से, स्कूल रूरल एरिया में है या फिर अर्बन एरिया में है। और बॉटम में नीचे की तरफ आप देख रहे हैं signature of candidate, signature of parent और सबसे नीचे the above details of candidate are verified from school records and found correct. तो यहाँ पे सारी डिटेल्स को स्कूल के जो हेडमास्टर होते हैं, प्रिंसिपल होते हैं, वो इसको साइन करते हैं और अपनी स्टैंप लगाते हैं, उनको वेरीफाई करते हैं डिटेल्स को। देख रहे हैं आप इसमें photograph, signature of parent, candidate और साथ में आधार डिटेल्स। तो इस बार एक जो सबसे बड़ा बदलाव आया है वो आधार को लेके है कि आधार नंबर इसमें पहले भी फिल होता था, लेकिन इस बार FORM को आधार के साथ लिंक किया गया है, इसलिए आधार कार्ड अगर कैंडिडेट का नहीं है तो वो बनवा लीजिए। FORM ऐसा नहीं कि आधार के बिना आप फिल नहीं कर सकते। फ़िलहाल प्रोविजनली आप पेरेंट्स का यहाँ पर जो रेजिडेंस सर्टिफिकेट है उसको अपलोड करके FORM तो फिल कर सकते हैं, लेकिन सिलेक्शन होने के साथ ही ये आपके पास आधार बना होना चाहिए। साथ में आधार के अकॉर्डिंगली ही जो अकेडमिक रिकॉर्ड्स हैं उसकी भी डिटेल आपकी मैच करनी चाहिए। साथ ही साथ आपके डिस्ट्रिक्ट में जो भी जवाहर नवोदय विद्यालय है वहाँ पर भी हेल्प डेस्क बनाई गई है। अगर आप चाहें तो वहाँ पर अपने इस सर्टिफिकेट को, इस फॉर्म को ले जा कर के वहाँ से भी अपना फॉर्म अपलोड करा सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। उसमें कोई भी पैसा नहीं लगना है। इस तरह के हेल्प डेस्क हर एक JNV में बनाए जाते हैं। तो इसके साथ ही वैलिड एक्टिव मोबाइल नंबर आपका होना चाहिए, क्योंकि उसमें ओटीपी आएगा इस बार जब आप रजिस्ट्रेशन करने जाएंगे। अब इसमें हम देखेंगे कौन से कैंडिडेट्स हैं जो एलिजिबल हैं। क्लास फिफ्थ में स्टूडेंट जहां जिस डिस्ट्रिक्ट से पढ़ रहा है, जहां का वो रेजिडेंट है, उसी जवाहर नवोदय विद्यालय के लिए वो अप्लाई कर सकता है। कहने का मतलब जिस डिस्ट्रिक्ट में स्टूडेंट क्लास फिफ्थ में स्टडी कर रहा है उसी डिस्ट्रिक्ट में जो जवाहर नवोदय विद्यालय है उसके लिए उसको फॉर्म फिल करना है, क्योंकि एडमिशन के टाइम पेरेंट्स का रेजिडेंस सर्टिफिकेट भी इसके साथ मांगा जाएगा। तो ध्यान रखें कि जिस डिस्ट्रिक्ट के आप रहने वाले हैं अपने बच्चे का फॉर्म उसी डिस्ट्रिक्ट से फिल कराइए। एज क्राइटेरिया की अगर हम बात करते हैं, ऐसे कैंडिडेट जो फर्स्ट मई 2011 के बाद जिनका बर्थ हुआ है और थर्टीएथ अप्रैल 2013 मतलब 1 मई 2011 से लेके 30 अप्रैल 2013 के बीच में, बोथ डेट्स आर इंक्लूसिव, मतलब फर्स्ट मई को भी इसमें इंक्लूड किया गया है और 30 अप्रैल को भी। सो 1 मई 2011 से 30 अप्रैल 2013 के बीच में जिनकी डेट ऑफ बर्थ है स्टूडेंट्स की, वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन यहाँ पर आप देख रहे हैं, ये पॉइंट है, no candidate is eligible to appear in the selection test for the second time under any circumstances. मतलब अगर किसी कैंडिडेट ने 22-23 सेशन के लिए एग्जाम दिया था और सिलेक्शन नहीं हुआ था, अगर वो 23-24 के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो ऐसा पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि एक ही बार इसमें मौका मिलता है JNVST का एग्जाम देने का। अगर कोई दोबारा से फॉर्म फिल करना चाहता है तो ऐसा पॉसिबल नहीं है और कोशिश भी ना करिए, क्योंकि ये इलीगल होता है। इस बार आधार को इसमें लिंक किया जा रहा है क्योंकि काफ़ी केसेज ऐसे आ रहे थे जो रिपीटर्स थे, एक से ज़्यादा बार एंट्रेंस एग्जाम दे करके जिनका सिलेक्शन हो रहा था, तो शायद उसको रोकने के लिए यहाँ पर आधार को लिंक किया जा रहा है। अगर हम बात करें रूरल कैंडिडेट्स की, 75% जो सीट्स हैं वो रूरल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व है। बाकी जो 25% सीट्स हैं वो रूरल और अर्बन एरिया के कैंडिडेट्स हैं, उनके मेरिट के अकॉर्डिंगली उनको फिल किया जाता है। साथ में अगर हम वेबसाइट की बात करते हैं तो ये navodaya dot G O V dot in का होम पेज आपको दिख रहा है, एडमिशन नोटिफिकेशन, प्रॉस्पेक्टस और यहाँ पर ऑनलाइन फिल कैसे करना है, इसको लिंक को क्लिक करते ही आप देखेंगे एक पोर्टल इस तरह से खुलेगा, online application for admission to class six, और यहाँ पे आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन जब आप करेंगे तो ऑनलाइन जो भी डिटेल्स हैं वो आपको फिल करनी है, साथ में सर्टिफिकेट है इस फॉर्म को भी स्कैन करके अपलोड किया जाएगा। तो ये सारी डिटेल्स हैं। आप थोड़ा सा एग्ज़ाम का जो पैटर्न है उसकी बात कर लेते हैं, किस तरह से एग्ज़ाम होने वाला है। तो इसमें कंपोजिशन ऑफ टेस्ट, अगर हम कंपोजिशन ऑफ टेस्ट की बात करें तो एग्ज़ाम टू आवर्स का यहाँ पर होता है। टाइम ड्यूरेशन आप देख रहे हैं eleven thirty to one thirty.
पी एम और थ्री सेक्शंस इसमें रहते हैं और total number of questions eighty questions है। थ्री सेक्शंस में आप देख रहे हैं mental ability test forty questions fifty marks, arithmetic test twenty questions twenty five marks और language test twenty question twenty five marks. Duration की बात करें तो टोटल टू आवर्स का ये एग्जाम होता है और एक क्वेश्चन के जो मार्क्स है वो 1.25 मार्क्स होते हैं। तो इस तरह से फॉर्म फिल करने से पहले प्रोस्पेक्टस को एक बार जरूर देख लें और किसी भी तरह का कन्फ्यूजन हो तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए कॉन्टैक्ट नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं, पूछ सकते हैं। अगर कोई इशू है तो हम आपको ज़रूर हेल्प करेंगे। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।